News sponsored by super 35 coaching institute Rewa. इस वक्त की बड़ी खबर है रायपुर करचुलियान थाना क्षेत्र से, जहां कियोस्क सेंटर संचालक के साथ लूट की घटना घटित हुई है। बताया जाता है कि कियोस्क सेंटर संचालक अपना कार्यालय बंद कर अपने घर लौट रहा था, तभी लवा कोठार में नहर के किनारे मिले बाइक सवार तीन बदमाशों ने लूटपाट की वारदात को अंजाम दे दिया। बताया जाता है कि आरोपियों ने कियोस्क सेंटर संचालक भागवत प्रसाद साहू से लैपटॉप, चार्जर और एक लाख रुपए नकदी लूटकर चंपत हो गए। किसी तरह से आरोपियों के चंगुल से छूटे सेंट्रल संचालक भागते हुए अपने घर पहुंचे और पूरी घटना की जानकारी परिजनों को दी, जिसके बाद परिजनों के साथ रायपुर करचुलियान थाना पहुंचकर शिकायत दर्ज कराई गई है। लूट की घटना की जानकारी लगते ही रायपुर करचुलियान थाना प्रभारी पुष्पेंद्र यादव मौके पर पहुंचे और मुआयना किया है, जिसके बाद आरोपियों को पकड़ने के लिए घेराबंदी की गई। पुलिस क्षेत्र में लगे हुए सीसीटीवी कैमरों के फुटेज के आधार पर अब आरोपियों की तलाश में जुटी है। वहीं साइबर की भी टीम की मदद ली जा रही है। आपको बता दें कि कई कियोस्क सेंटर संचालक लूट का शिकार हो चुके हैं। फिलहाल मोटरसाइकिल सवार तीन बदमाशों का आतंक जारी है, जबकि हाल में ही पुलिस अधीक्षक नवनीत भसीन ने चेन स्नैचिंग करने वाले उत्तर प्रदेश के चार बदमाशों को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। बावजूद इसके लूट की वारदातों में लगाम नहीं लग पा रही है।